ये कहानी है एक किंग की बेटी मैरी और एक जलपरी की। मूवी की स्टार्टिंग में मैरी को दिखाया जाता है जो पानी में स्विम कर रही होती हैं। बाहर खड़ी नन्स उसे रोकने की कोशिश करती हैं, पर वो किसी की नहीं सुनती। दरअसल मैरी फ्रांस के किंग लुइस की बेटी है। किंग बहुत ही सेल्फ सेंटर्ड इंसान है। वो बचपन में ही अपनी बेटी को एक प्रीस्ट को दे देता है, जिसके बाद नन्स और प्रीस्ट मिलकर उसकी देखभाल करते हैं। एक दिन किंग को उसके दुश्मन का भेजा हुआ आदमी गोली मार देता है। वो इससे बच जाता है, लेकिन उसे एहसास होता है कि वो चाहे कितना भी पावरफुल क्यों ना हो जाए, लेकिन बाकी इंसानों की तरह वो भी मर जाएगा। जिस पर किंग का डॉक्टर उसे कहता है कि वो उसे हमेशा के लिए अमर बना सकता है अगर उन्हें कोई जलपरी मिल जाए तो, क्योंकि जलपरियां इंसानों को हील कर सकती हैं और अगर उसका दिल निकाल लिया जाए तो इससे किंग हमेशा के लिए अमर हो सकता है। ये बात सुनकर किंग अपने कुछ मछुआरों को mermaid पकड़ने समुद्र में भेज देता है और इस ग्रुप का कैप्टन होता है ईव। ईव अपने साथियों के साथ जलपरी को ढूंढने की बहुत कोशिश करता है और एक दिन वो mermaid को पकड़ने में कामयाब हो जाते हैं, लेकिन जाल में उसका साथी भी पकड़ा जाता है। लेकिन उनको सिर्फ mermaid की ज़रूरत थी तो वो उसके साथी को पानी में छोड़ देते हैं और ईव mermaid को लेकर महल में आ जाता है। किंग और डॉक्टर mermaid पकड़ने की बात सुनकर बहुत खुश होते हैं, लेकिन प्रीस्ट को ये बात बिल्कुल पसंद नहीं थी। पर किंग उसकी बातों पर कोई ध्यान नहीं देता और वो प्रीस्ट को मैरी को वापस महल में लाने की बात करता है और साथ में ये भी कहता है कि वो किसी भी हाल में मैरी को ये नहीं बताना चाहता कि वो उसी की बेटी है। जिसके बाद प्रीस्ट मैरी से मिलने जाता है और उसे कहता है कि उसे पैलेस में म्यूज़िक प्ले करने के लिए बुलाया गया है। मैरी ये सुन के बहुत खुश होती है। मैरी शानदार पैलेस को देखकर बहुत खुश होती है। वहाँ उसकी एक सर्वेंट से अच्छी दोस्ती हो जाती है जो उसे सारा पैलेस दिखाती है। पैलेस देखते वक्त अचानक किंग को देखकर उसका पैर फिसल जाता है और वो पानी में गिर जाती है और किंग जब उसे देखता है तो वो उसे पानी से निकालता है और उसे अपना कोट पहनाता है, जिससे वहाँ खड़े सारे लोग हैरान रह जाते हैं। किंग को पता चलता है कि जलपरी की हालत दिन बर दिन खराब हो रही थी। वो जब से यहाँ पर आई थी ना कुछ खा रही थी और हर दिन बीमार होती जा रही थी। जिस पे डॉक्टर किंग को कहता है कि mermaid का अगर यही हाल रहा तो वो अपने मकसद में कभी कामयाब नहीं हो पाएंगे। जिस पर किंग डॉक्टर को ही mermaid का ध्यान रखने की जिम्मेदारी सौंप देता है और उसे कहता है कि अगर mermaid को कुछ हुआ तो वो उसे छोड़ेगा नहीं। वहाँ रात को मैरी अपने रूम में म्यूज़िक प्ले कर रही होती है और उसे अजीब सी आवाज़ें सुनाई देती हैं, जैसे उसे कोई बुला रहा हो। वो उस आवाज़ का पीछा करती है और वहीं पहुंच जाती है जहां mermaid को कैद किया हुआ था। वो वहां पानी में जलपरी को देखती है और मैरी को वहां खड़ा देखकर mermaid भी बाहर आ जाती है और मैरी उसे छूती है, लेकिन इससे पहले ही ईव वहां आ जाता है और उसे रोक लेता है। वो उस पर बहुत गुस्सा करता है, जिसमें मैरी कहती है कि वो अपनी मर्जी से यहाँ पर नहीं आई, बल्कि जलपरी ने ही उसे यहाँ बुलाया था। इतना कहकर वो वहाँ से चली जाती है। अगले दिन जब मैरी म्यूज़िक प्ले कर रही होती है तो सबको उसका म्यूज़िक बहुत पसंद आता है, यहाँ तक कि किंग को भी। जिसके बाद किंग प्रीस्ट को मैरी को रात के पार्टी में इनवाइट करने के लिए कहता है। रात को पार्टी में मैरी अच्छे कपड़े पहनकर जाती है और सब उसे घूरने लगते हैं। किंग मैरी का हाथ पकड़ता है और उसके साथ डांस करने लगता है। डांस करते वक्त किंग को एहसास होता है कि मैरी की शक्ल उसकी माँ से बहुत मिलती थी। समय के साथ mermaid और मैरी एक अच्छे दोस्त बन जाते हैं और बहुत सा वक्त साथ बिताने लगते हैं और साथ में ही mermaid की हेल्थ भी बेटर होने लगती है। इतना ही नहीं, मैरी की ईव के साथ भी दोस्ती गहरी होती जाती है। एक दिन डॉक्टर उन दोनों को mermaid के साथ देख लेता है। वो उन्हें बिना कुछ कहे वहाँ से चला जाता है। अगले दिन जब किंग मैरी को एक पेंटिंग दिखाता है और उसे ये बताता है कि उसे मैरी को देखकर इस पेंटिंग वाली लड़की की याद आती है। दरअसल वो पेंटिंग वाली लड़की मैरी की माँ ही थी, यानी कि किंग की पत्नी। एक दिन किंग माइकल से मिलता है जो कि एक बहुत अमीर आदमी का बेटा है। माइकल के पिता की तबीयत काफ़ी ख़राब होने के कारण वो ज़्यादा वक्त ज़िंदा नहीं रह पाएंगे और किंग को जब ये बात पता चलती है तो वो मैरी की शादी माइकल से करवाने का सोचता है और इसी खुशी में रात को डिनर ऑर्गेनाइज करता है। उस पार्टी में ईव और मैरी भी होते हैं। माइकल जब मैरी को पहली बार देखता है तो वो उसे बहुत अच्छी लगती है, पर वो थोड़ी देर में समझ जाता है कि मैरी ईव को पसंद करती थी। एक दिन मैरी जलपरी से मिलने पानी में चली जाती है, जिसे जब ईव देखता है तो वो तुरंत मैरी को पानी से बाहर निकाल लेता है, क्योंकि उसे लगता है कि वो उसे नुकसान ना पहुंचा दे। उसी शाम ईव मैरी को हॉर्स राइड पर लेके जाता है, लेकिन एक्सीडेंट होने की वजह से मैरी के हाथ बुरी तरह से टूट जाता है, जिस पर डॉक्टर किंग को बताता है कि चोट गहरी होने के कारण मैरी का हाथ काटना पड़ेगा, जिसे सुनकर मैरी बहुत मायूस होती है। रात में जलपरी ईव को अपने पास मैरी को लाने का इशारा करती है और ईव मैरी को उसके पास ले आता है और पानी में गिरा देता है। पानी में आते ही mermaid उसके चारों तरफ घूमती है और मैजिक करती है, जिससे मैरी का हाथ बिल्कुल ठीक हो जाता है। अगले दिन जब मैरी फिर से म्यूज़िक प्ले कर रही होती है तो सब ये देखकर हैरान हो जाते हैं। जब डॉक्टर उसका हाथ चेक करता है तो देखता है कि उसका हाथ बिल्कुल सही हो चुका था। डॉक्टर के पूछने पे मैरी रात की सारी बात डॉक्टर को बता देती है। सब मैरी को यही बताते हैं कि mermaid को फ्रांस के बीमार लोगों का इलाज करने के लिए लाया गया है और जब वो लोगों को हील कर देगी तब उसे वापस उसके घर भेज दिया जाएगा। लेकिन बाद में उसे ईव से पता चलता है कि mermaid को फ्रांस के लोगों के लिए नहीं बल्कि किंग के लिए बुलाया गया है। पर मैरी को किंग की असलियत का अभी तक कोई अंदाज़ा नहीं था। एक दिन किंग अपने पास माइकल को बुलाता है और उसे मैरी की आइडेंटिटी बता देता है। वो उसे कहता है कि वो चाहता है कि वो उसकी बेटी के साथ शादी कर लें। माइकल ये सुन के बहुत खुश होता है क्योंकि मैरी उसे पहले से ही बहुत पसंद थी। लेकिन साथ खड़ी प्रीस्ट को ये बात बिल्कुल पसंद नहीं आती। वो किंग से कहता है कि उसे मैरी की मर्जी जाननी चाहिए। हमेशा की तरह किंग प्रीस्ट की बात नहीं मानता। शाम को किंग मैरी को अपने पास बुलाता है और सारी सच्चाई बता देता है, जिसे सुनकर मैरी बहुत दुखी होती है। वो किंग से उसे दूर कर देने का कारण पूछती है तो वो बताता है कि उसकी माँ मैरी के पैदा होते ही मर गई थी। उसे लगता था कि वो अकेले मैरी का ध्यान नहीं रख पाएगा, इसी कारण उसने मैरी को प्रीस्ट को दे दिया था। वो मैरी को ये भी बताता है कि उसके किंगडम में पैसों की बहुत कमी है और माइकल से शादी करके उनकी फाइनेंशियल कंडीशन बेटर हो सकती है। मैरी ये सुनकर नाराज़ होकर वहाँ से चली जाती है और किंग को भी ये देखकर बहुत दुख होता है। रात को मैरी जब mermaid से मिलने का सोचती है तो वो देखती है कि उसके दरवाजे के बाहर गार्ड्स खड़े थे, इसीलिए वो विंडो से कूदकर mermaid से मिलने चली जाती है। तभी mermaid उसे अपनी पावर से ये दिखाती है कि उसे कैसे पकड़ा गया था। प्रीस्ट एक बार फिर से किंग को समझाने की कोशिश करता है, लेकिन जब किंग नहीं सुनता तो वो पैलेस छोड़कर जाने की सोचता है। उधर ईव को ये पता होता है कि mermaid को किंग के लिए लाया गया है, पर उसे ये नहीं पता होता कि उसके साथ क्या होने वाला है। इसीलिए वो डॉक्टर के रूम में छुप कर जाता है, जहां उसे उनके प्लान के बारे में पता चलता है। वो उसे कागज़ को मैरी के रूम के नीचे फेंक देता है और तभी डॉक्टर वहां आता है और उसे कैद कर लेता है। मैरी जब जलपरी से मिलकर अपने कमरे में आती है तो उसे ईव का फेंका हुआ कागज़ मिल जाता है और जिसे देखते ही वो सब समझ जाती है। जिसके बाद वो किंग के पास जाती है और उसे mermaid को छोड़ देने की बात कहती है और ये भी कहती है कि वो माइकल से शादी करने को तैयार है अगर वो mermaid को छोड़ देगा। पर किंग इस चीज़ के लिए साफ मना कर देता है और मैरी को शादी के लिए तैयार होने के लिए कह देता है। मैरी ईव के पास जाती है जो कि जलपरी को आज़ाद करने की कोशिश में लगा था। इसी वक्त मैरी ईव को बता देती है कि वो उससे प्यार करती है और ईव जलपरी को बाहर निकालने और मैरी को अपने साथ दूसरी तरफ ले जाने की प्लानिंग करने लगता है, लेकिन डॉक्टर को उनके प्लान के बारे में जल्दी ही पता चल जाता है। लेकिन डॉक्टर जैसे ही वहां पहुंचता है, मैरी और ईव उसे पूरी रोकने की कोशिश करते हैं, जिससे कि mermaid को वहां से भागने का टाइम मिल जाता है। लेकिन इसी बीच डॉक्टर ईव को शूट कर देता है जो कि पानी में गिर जाता है। जब mermaid ये देखती है तो वो अपने साथ ईव को भी ले जाती है। मैरी डॉक्टर को चकमा देकर वहां से भागने में कामयाब हो जाती है और वहीं चली जाती है जहां उसने ईव को मिलने का प्रॉमिस किया था। दूसरी तरफ हॉल में सभी मैरी के आने का वेट कर रहे थे।
और तभी कोई आकर किंग को सारी बातें बता देता है। किंग अपने सोल्जर्स के साथ मैरी को ढूँढने निकल जाता है। मैरी उस पहाड़ी पर पहुँच जाती है जहाँ उसने ईव और mermaid से मिलने का तय किया था। किंग के आदमी mermaid को मारने के लिए आते हैं, क्योंकि ग्रहण का वक्त आने वाला था, जिस दिन mermaid का दिल निकालकर किंग को अमर किया जाने वाला था। पर यहाँ मैरी अपने पिता से कहती है कि अगर वो mermaid को पकड़कर अमर बनना चाहते हैं तो उन्हें अपनी बेटी को हमेशा के लिए खो देना होगा, क्योंकि वो पहाड़ी से कूदने वाली थी जिससे उसको बहुत चोट लग सकती थी। लेकिन अगर वो mermaid को मार देंगे तो mermaid उसे हील नहीं कर पाएगी। इतना कहते ही मैरी तेज बहते हुए पानी में कूद जाती है, जिसके बाद किंग अपने आदमियों को रुकने के लिए कहता है ताकि mermaid मैरी को बचा सके। फिर mermaid मैरी को ठीक कर देती है और वो वहीं खड़ा देखता है कि मैरी और ईव वहाँ से हमेशा के लिए चले जाते हैं और mermaid भी अपने घर लौट जाती है। लास्ट में दिखाया जाता है कि मैरी और ईव एटलांटिस सिटी की तरफ जाते हैं, जहाँ मैरी को फिर से mermaid मिलती है और वो उसे अंडर वाटर अपना घर दिखाती है, जो कि बहुत ही खूबसूरत था।